रामराम सबी भाईयों को भाईयों आजकल काफी पत्रकार, काफी चित्रकार, काफी इत्यासकार बोलते हा रहे हैं कि गुर्जर एक विदेशी जाती है, विदेशी कौम है, यह विदेश से आये थे उस्तिच का क्या शुरूत है आज हम बात करते हैं कि गुजर कौन थे और कहां से आई थे भारत में एक पहनकर शड़ेंतर के अंतरगत लेखकों का एक ऐसा वर्ग सक्रिय रहा है जो भारत की अनेकों जातियों को विदेशी सिद्ध करने का प्रियास करता रहा है जबकि भारत की इतियास परंपरा के ऐसे अनेकों स्पस्ट प्रमाण हैं कि भारत की लगवक सभी वे जातियां जो अपने आपको आर्यों की संतान कहती है या भारतियास धर्म और संस्कृति में अपना विश्वास व्यर्थ करती है मूल रूप से सभी भारती है जो लोग आर्यों की संतान के रूप में भारत में बस रही जातियों को विदेशी सिद्ध करने का प्रियास करते हैं उनके ऐसा करने से उन्हें यह लाव होता है कि ऐसी परिस्तियों में भारत पर कोई भी एक जाती अपना डावा नहीं कर सकेगी और सब अपने आपको विदेशी मूल की होने का कारण अलग-अलग समझने की भूल करते रहेंगे जिसका परिणाम यह होगा कि भारत की परतेक जाती अपना मूल विदेशों में खोजेगी जो स्वाभिविक रूप से उनका लगाव भारत से ना होकर विदेशों के किसी विस्तिस्ट स्थान या भौकौलिक छेतर से होगा जहां से वह अपना निकास मान रही होगी इसका अंतिम परिणाम यह होगा कि भारत तूटेगा बिखरेगा क्योंकि जिस राष्ट में संस्कृती एकता ना हो और जिसकी इतिहास की परंपरा एक ना हो जिसका धर्म एक ना हो जिसकी मानता एक ना हो उसमें बिखराव आता ही आता है इसे कोई नहीं रोकता क्योंकि जहां बिखराव तूटता आती है वहां तूटना ही तूटना है भारत को भारत के लोगों की और विशेश रूप से भारत में निवास कर रही जातियों की इन सारी चीज़ों को अलग अलग सिद्ध करके उद्देश से भारत की जातियों को विश्व के अन्य भोगल एक छेत्रों में आई हुई दिखाने का शड्यंत किया जाता है। भारत की जिन जातियों को शड्यंत्रकारी लेखकों ने विदेशी सिद्ध करने का प्रयास किया है। उनमें से एक गुर्जा जाती भी है। रोके रखने का प्रशंसनिय और देश भक्ती पूर्ण कारे भी किया है। यह बहुत कम लोगों को पता होगा। यदि यह जाती विदेशी होती तो विदेशी हमलावरों को मा भारती पर हमला करने से रोकने का प्रशंसनिय कार ना करती। और उनको भारत में आने देती। सहंगार करने की कीर्टी मान इस्थापित करते हैं। भारत के इतियास में एक पल भी ऐसा नहीं आया जब किसी गुर्जर शासक ने या किसी गुर्जर योद्धा ने किसी विदेशी का साथ दिया हूँ या मा भारती के विरुद घात किया हूँ। इसी से पता चल जाता है कि इस जाती के शासकों और योद्धाओं का मा भारती के परती कितना सम्पूर्ण सम्मान व्यवार रहा है। और यदि वह ऐसा कर रहे थे तो इसका एक ही कारण था कि वह अपने आपको इसके मूल से जुड़ा हुआ अनुवब करते थे। इससे पहले कि हम गुर्जरों के व प्रकास डाला जाए जो हम सबको एक ही मूल का सिद्ध करने के लिए बहुत प्रमानिक है। इसके लिए भारत के प्राचिन साहित्य की पड़ताल करना अवश्यक है। इतिहास की अनेकों घटनाओं का उल्लेक पुराणों में मिलता है। पुराण वास्तव में इतिहास की ह पुस्तके हैं जो पुराणिक काल के इतिहास इतिहास वरत को सुरक्षित रखने के लिए लिए लिखी गई। शतायू पुराण के अनुसार धरती के साथ द्वीवपों का हमें पता चलता है। जिसके नाम जम्बू, पलक्ष, शालमली, कुश, क्रोंच, शाक, एबम आज के यूरोप और एशिया से मिलकर बनाया हुआ माना है। पुराणों की उपरोग्त साक्षि से ये स्पस्ट की संपून भूम अंडल के सातों द्वीपो पर आर्रेओं का ही शाशन था और आर्रे संपून भूम अंडल के प्रतेक शेत्र से परिचित थे। पुराणों क साक्षि से ये भी सिद्ध होता है कि पहले संपून आर सिद्ध हिंदू जाती जम्बू द्वीप पर शाशन करते थे। इसपस्ट है कि यूरोप और एसिया से जितने भर भी देश आज हमें विश्व मानचित्र पर दिखाई देते हैं वे सब गे सब प्राचीन काल में वैदिक धर्मी आर्यों और कलांतर में उनके इस्तार पर हिंदू के नाम से पुकारे गए हमारे पूर्वजों की ही संतानों क देश हैं इन जंबू दिपों की भी नोखंड थे इलावरत, बद्राश्व, किमपूरुष, भरत, हरी, केतुमाल, रम्यक, कुरू और हिरेमें इन नोखंडों में से भारत नाम के खंड को भारत खंड का भारत वर्स के नाम से जाना गया इस भारत का उस्वेपूर्व का न नाम अजिनाव था, इस भरत खंड के भी नोखंड थे, इंदरदवेप, कसेरू, तामरपर्ण, गविस्तमान, नागदवेप, सौम, गंधर्व और वारुन, तथा यह समुद्र से घिरा हुआ दुएप उनमें नोवा है, यह भारत वर्स, अफगानिस्तान के हिंदू चोटी से कन्या कुमारी तक फैला हुआ था, दूसरी और यह हिंदो कुष्ष, अरब सागर तक और अधुनाचल से वर्मा तक फैला था, इसका आर्थ हुआ कि उस समय के भारत खंड के अंतरगत, आज के अफगानिस्तान, बांगलादेश, नेपाल, बोटान, वर्मा, शिर मगद, दक्षनात्य, अपरांत देश्वासी, सौराष्ट गण, तहाशूर, आभीर, अरबूद गण, कारूश, मालव, पारियात्र, सौवीर, संधव, हून, शालव, कौशल, मद्र, आराम, अंबस्ठ और पार्सी गण आदी रहती थे, इनके पूर्व, भाग में, किराट और पश्चिम भाग में, यवन बसे हुए थे, वायू पुराण के अनुसार, त्रेता योग के हजारो वर्स पूर्व, पर्थम मनू, वायू भूब मनू के पौत्र और प्रियवरत के पुत्र ने इस भारत वर्स को बसाया था, वायू नाभी था, नाभी की एक पत्नी मेरू देव से जो पुत्र उत्पन हुआ, उसका नाम रिशब था, इसी रिशब के पुत्र भरत ने तथा इनी भरत के नाम पर इस देश का नाम भारत वर्स पड़ा, प्राचीन में जंबु दूइप एक मात्र ऐसा दूइप था, जहां र मनु और उनकी पत्नी सतरूपा निवास करते थे, राजा प्रियवरत ने अपनी पुत्री के दस पुत्रों में से साथ को संपूर्ण धर्ती के साथ महादूइपो का राजा बना दिया था, और अगनींद्र को जंबु दूइप का राजा बना दिया था, इस प्रकार राज भरत ने जो छेत्र अपने पुत्र सुमित को दिया वह भारत वर्स कहलाया महावारत के अनुसार भरत का सामराज संपूर्ण भारतिय उप महादियूपों में व्याप्त था जिसमें वर्तमान भारत पाकिस्तान अफगानिस्तान उजेविकिस्तान तजिकिस्तान कर्गिस्तान किर्गिस्तान तुर्कमेनिस्तान तथा फार्स आदी छेतर सम्मिलित थे दूसरे शब्दों में हम यह भी कह सकते हैं कि इन सारे देशों का अतीत भारत का अतीत है भारत का संपूर्ण इत्यास यदी लिखा जाए तो उन देशों का इत्यास इसमें अपने आप समलित हो जाएगा इसे हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि जैसा कोई रेल गाड़ी जिस स्थान से चली वहां से लेकर उसके गंतव इस्तल तक बीच में कोई स्टेशन आते हैं जहां पर यात्री उतरते चड़ते रहते हैं एक प्रकार से भारत की प्राचीन काल से चली आ रही रेल की ये देश बीच में मार्ग में पढ़ने वाले स्टेशन है जिस पर किसी समय विशेश पर कुछ यात्री देश उतर गए अर्थार्थ भारत से पहले अलग हो गए 1947 से पुर्व पाकिस्तान में जन्मे लाल कृष्ण एडवानी और डॉक्टर मनमोहन सिंग भारत की राजनीती में उच्छतम सिखर पर पहुँचे भारत के लोगों ने उन्हें भरपूर सम्मान और प्यार भी दिया है यह केवल इसलिए संबब हुआ है कि इन दोनों और इन जैसे अन्य लोगों ने पाकिस्तान को अपना देश ना मानकर भारत को अपना देश माना और भारत की प्रंपराओं के साथ अपना आत्मी भाव प्रदर्शित किया फल सरूप यह विदेशी नहीं माने जा सकते ऐसे ही लोग जो जम्बू दूइप में कहीं भी पैदा हुए और उन्होंने भारत के साथ अपने आत्मी संबंदों को बनाय रखा और भारत को ही अपना देश मानते रहने की परंपरा का निर्भान किया वे चाए जम्बू दूइप में इधर से उधर कहीं चले गए हो परंतु उन्हें भारतिय ही माना जाएगा यह बात ध्यान रखने योग है झाल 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 यह edge झाल से दिता हो लोड़ा के यह में आत्मी संदुआःire चाश्वा दॉखाह फे अ़्यां की होड़ं वे उन्हें बाते अर तुम्दव़ावावारा का झाल बाते साथ नी consumers झाल झाल